नमस्कार दोस्तों, कंपटीशन Community के एफटीआर सीरीज में आपका स्वागत है और भारत का भूगोल विषय लेकर मैं हूं आपके साथ आगाज सिंह। एफटीआर सीरीज के अंतर्गत भारत के भूगोल विषय पर आधारित यह पांचवा वीडियो है और इस वीडियो में हम कृषि, खनिज एवं परिवहन वाले टॉपिक के एमसीक्यू को डील करेंगे। क्लियर है? तो चलिए सबसे पहले प्रश्न की ओर चलते हैं और सबसे पहला प्रश्न होगा कृषि पर आधारित। पहला प्रश्न कहता क्या है? पहला प्रश्न आधारित है मिश्रित खेती पर, जिसे आप मिक्स्ड फार्मिंग के नाम से भी जानते हैं। क्लियर? क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही उत्तर पहले मैं बता दूं, वह है ऑप्शन सी, पशुपालन और शस्य उत्पादन को एक साथ करना। शस्य उत्पादन का तात्पर्य फसलों के उत्पादन से है। क्लियर? देखिए, मिक्स्ड फार्मिंग की अवधारणा आधारित है कृषकों की आय में वृद्धि करने से। इसका क्या मतलब है? देख, सामान्य तौर से कोई अगर एक कृषक है, कोई एक किसान है और वो खरीफ फसलों की खेती करता है, तो पूरे साल भर में किसी कुछ महीनों तक लिए ही वो क्या होगा, व्यस्त होगा उस खरीफ फसल के बुआई, कटाई और उत्पादन में। Clear? Remaining period of time पूरे ईयर का वो क्या हो सकता है, खाली हो सकता है। तो उस समय को भी उत्पादन में तब्दील किया जाए, उस समय में भी कुछ इनपुट किया जाए किसानों के द्वारा, जिससे उनकी आय में वृद्धि हो। और इसीलिए मिश्रित खेती जैसी अवधारणा को लाया गया। इसमें किया यह जाता है कि एक किसान फसल उत्पादन के साथ-साथ में पशुपालन में भी व्यस्त होता है। क्लियर है? फसल उत्पादन एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक ही होगा। जैसे मान लेते हैं खरीफ फसल है तो बुआई कब से कब तक होगा, तो बुआई का जो समय होगा वो होगा जून जुलाई, और जो कटाई का समय होगा वो होगा अक्टूबर नवंबर। बाकी जो समय बच गए, बाकी जो महीने बच गए साल भर के, वो अपने कहां पर लगाएगा किसान? पशुपालन पर लगाएगा। पशुपालन कहने का तात्पर्य, आप उस पशुपालन या एनिमल हस्बेंड्री के जितने भी कारक होंगे, जितने भी फैक्टर होंगे, उन्हें यहां पर कंसिडर कर सकते हैं। क्लियर? जैसे कि मान लेते हैं कि दुग्ध उत्पादन में सम्मिलित हो जाए, मान लेते हैं कि मत्स्य पालन में सम्मिलित हो जाए, या मान लेते हैं कि वह किसान जो उनके पास मवेशी है, उन मवेशियों के जो वेस्टेज आते हैं, जैसे गोबर आते हैं, उनके व्यापार में भी अपने आप को सम्मिलित कर सकते हैं। क्लियर है? तो मिश्रित खेती का तात्पर्य क्या है? फसल उत्पादन और पशुपालन को एक साथ करना, और इस अवधारणा का उद्देश्य क्या है? कृषकों की आय में वृद्धि करना, जो कि एक ज्वलंत मुद्दा है अभी पूरे देश का। चलिए आगे बढ़ते हैं।
और अगले प्रश्न में हम चलते हैं, भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण क्या है? लो प्रोडक्टिविटी या निम्न उत्पादकता का कारण क्या है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, तीन स्टेटमेंट है, तीनों पर एक बार हम नजर डाल लेते हैं। आवश्यकता से अधिक लोगों का कृषि कार्यों में लगा रहना, देखिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है और इसी स्टेटमेंट के कारण हम देख पाते हैं कि भारतीय कृषि में प्रच्छन्न बेरोजगारी व्याप्त है। प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी व्याप्त है। इसका क्या तात्पर्य है? देखिए मान लेते हैं कि कोई एक जमीन का टुकड़ा है और इस जमीन के टुकड़े की जो मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी है वो 100 यूनिट है। 100 यूनिट में यूनिट आप ले लें, टन कुंटल अपने हिसाब से आप समझते रहेंगे। और इस 100 यूनिट का उत्पादन अगर पाँच लोग मिलकर पाँच लोग मिलकर अगर इस कृषि इस भूमि पर काम करेंगे तो 100 यूनिट का प्रोडक्शन चला आएगा। लेकिन भारतीय कृषि में हम क्या देखते हैं कि इस जमीन के टुकड़े पर पाँच से ज्यादा अर्थात लगभग 50 लोग जुड़ गए होते हैं। क्लियर है? अब मान लेते हैं कि ये जो 100 यूनिट की कीमत 100 रुपीज हो, तो पहले केस में अर्थात उतने ही लोग अगर सम्मिलित हों जितने लोगों की वास्तविक रूप से आवश्यकता है, तब आप क्या देखेंगे कि हर एक व्यक्ति के पास में 20 रुपए बच जाएगा। क्लियर है? लेकिन अगर सेकंड केस पर आप चले आते हैं तो हर एक व्यक्ति के पास में मात्र 2 रुपए चला आएगा। और ऐसा हुआ क्यों? कृषकों की आय ये कम हुई क्यों? क्योंकि जरूरत से ज्यादा लोग यहां पर निर्भर करते हैं। क्लियर है? यह तो बात हो गई प्रच्छन्न बेरोजगारी की। ठीक है, मुझे ऐसा लगा कि यहीं पर इस प्रच्छन्न बेरोजगारी को डिस्कस कर लिया जाए जो कृषि क्षेत्र में व्याप्त है तो ज्यादा बेहतर होगा। अब पहले स्टेटमेंट की तरफ हम लौटते हैं। आवश्यकता से अधिक लोगों का कृषि कार्यों में लगा रहना, जाहिर सी बात है कि इससे उत्पादकता कम होगी जरूर, क्योंकि जब एक भूमि होगी और बहुत ज्यादा लोग उसमें खेती करेंगे तो जमीन को बहुत ज्यादा डिग्रेड किया जाएगा और डिग्रेडेशन का कारण क्या होगा कि लोग इंटेंस तरीके से खेती करेंगे, उसकी ज्यादा उत्पादन करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि लोगों की निर्भरता उसमें बहुत ज्यादा है। ज्यादा उत्पादन करके ज्यादा आय अर्जित करने के प्रयास के चक्कर में जो भूमि है वह उसका ज्यादा से ज्यादा शोषण किया जाएगा और इस वजह से भूमि का क्या होगा, जो उर्वरकता होगी, जो उसके फर्टिलिटी होगी, वह कम होते जाएगी। और फर्टिलिटी अगर कम होते जाएगी तो जाहिर सी बात है कि जो प्रोडक्टिविटी होगी, जो उत्पादकता होगी, वह भी क्या होती जाएगी, कम होते जाएगी। क्लियर है? तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता के कारण के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले स्टेटमेंट पर चलते हैं, जोत का छोटा आकार होना। देखिए सामान्य तौर से हम क्या देखते हैं, जब एक बहुत बड़ी भूमि होती है और इस भूमि जब में जब कृषि कार्य किया जाता है तो इससे अच्छा प्रोडक्शन हो जाता है।
लेकिन अगर इस बड़ी भूमि को हम कई टुकड़ों पर बांट दें, क्लियर है, चार पांच लोगों में बांट दें, तो होगा क्या कि यह जो भूमि होगी इसका बहुत बड़ा हिस्सा क्या होगा, ये मेड़ बनाने में चला जाएगा। ये जो लाइनें आप देख रहे हैं ये मेड़ है, और इससे होगा क्या कि बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ा भाग इस भूमि का मेड़ बनाने में वेस्ट हो गया और यहां पर आप किस, किसी या फिर आप फसल उत्पादन नहीं कर सकते। और इस कारण से इस बड़ी भूमि से जितनी उत्पादकता हो सकती थी उतनी उत्पादकता नहीं होगी, उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं होगी, उतना प्रोडक्शन नहीं होगा, उतना उत्पादन नहीं होगा। तो ये जो छोटे-छोटे जोत के आकार हो गए, इन छोटे जोत के आकारों की वजह से निम्न उत्पादकता हम देख पाते हैं भारतीय कृषि में। क्लियर है? तीसरे ऑप्शन पर चलते हैं। तो कहने का तात्पर्य क्या है कि दूसरा स्टेटमेंट भी सही है। तीसरे स्टेटमेंट पर चलते हैं कि उत्पादन की पिछड़ी तकनीक का होना। देखिए, जब पिछड़ी तकनीक होती है, ट्रेडिशनल तरीका होता है, बैलों का माध्यम से जब आप जुताई करते हैं, लेकिन अब जब मॉडर्न टेक्निक आ चुके हैं, जब मशीनों की वजह से एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी लाई जा सकती है, उत्पादन किया जा सकता है, वो अगर आप अप्लाई नहीं करेंगे और ट्रेडिशनल मेथड ही अगर आप अप्लाई करते जाएंगे तो जितना प्रोडक्शन हो सकता था मॉडर्न टेक्निक की वजह से उतना प्रोडक्शन नहीं होगा उस ट्रेडिशनल मेथड से या टेक्निक से। और अगर ट्रेडिशनल टेक्निक से प्रोडक्शन हो सकता था, उत्पादन हो सकता था, तो मॉडर्न टेक्निक की तो आवश्यकता ही नहीं होती। तो मॉडर्न टेक्निक आया ही इसीलिए है क्योंकि ट्रेडिशनल या फिर पिछड़ी तकनीकों से अपेक्षित उत्पादन नहीं हो पा रहा था। क्लियर है? तो तीसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है और वही बिल्कुल सही कारण है भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता के पीछे। और इस प्रकार से जो सबसे सही उत्तर बनता है इस प्रश्न का वह है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। और अगला प्रश्न आधारित है खाद्यान्न फसलों पर। क्लियर है? रबी की फसलों पर आधारित ये प्रश्न है और रबी की फसल में गेहूं को लिया गया है इस प्रश्न में। रबी की फसल कहने का तात्पर्य क्या है? रबी फसल ऐसे फसल, क्लियर है, ऐसे फसल जिनकी बुआई अक्टूबर नवंबर में की जाती है, क्लियर है, और कटाई की जाती है मार्च अप्रैल में। क्लियर है? ऐसे फसलों को रबी फसल के अंतर्गत रखा जाता है। उदाहरण के तौर पर गेहूं को आप रख सकते हैं, क्लियर है? चना को आप रख सकते हैं, मटर को भी आप रबी फसल के अंतर्गत रख सकते हैं। अब सामान्य तौर से अब आप ये समझ पा रहे होंगे कि अगर अक्टूबर नवंबर में बुआई किया गया और मार्च अप्रैल में कटाई किया गया, अर्थात ये जो समय अवधि होगी ये समय अवधि फसल पकने की होगी। और फसल पकने की इस अवधि पर आप सामान्य तौर से ये समझ पा रहे होंगे कि भारत में इस माह पे अर्थात दिसंबर जनवरी फरवरी के माह पे वर्षा जो होता है, वर्षा की जो मात्रा होगी वो क्या होगी, कम होगी। क्लियर है? साथ ही साथ इस समय काल पर भारत में आपको तापमान भी कम देखने को मिलेगा। तो रबी फसलों के लिए वर्षा की मात्रा मध्यम या कम और तापमान की मात्रा मध्यम या कम लगता है, या फिर आप कह सकते हैं कि मध्यम वर्षा और मध्यम तापमान में हम इस फसल को बुआई और कटाई और पकाई हर चीज देख सकते हैं। क्लियर है? तो जाहिर सी बात है कि जब यह प्रश्न पूछा गया कि गेहूं की अच्छी खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सा परिस्थिति समुच्चय आवश्यक है, तो इसमें आप इन दोनों ऑप्शन को तो काट देंगे, क्योंकि यहां पर उच्च ताप और भारी वर्षा या मध्यम वर्षा दिया गया। उच्च ताप देखकर भी आप इन दोनों ऑप्शन को काट सकते हैं, क्योंकि आपको अगर ये पता है कि रबी की फसलों के समय पर भारत में वर्षा और तापमान क्या होता है, तो जाहिर सी बात है कि उच्च ताप वाले ऑप्शन को आप हटा देंगे। क्लियर है? अब बात आती है ए और डी में कि इन दोनों में से कौन सा सही होगा, तो इसके लिए फसल विशेष की जानकारी हमारे पास होनी चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है हमारे पास फसलों के लिए या खरीफ फसलों के लिए, रबी फसलों के लिए, तो उसके माध्यम से ही हम दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, थोड़ा सरल हो जाएगा। अब बाकी सही उत्तर पर जाने के लिए हमें फसल विशेष की जानकारी रखनी होगी। तो देखिए, गेहूं के लिए जो तापमान की आवश्यकता होती है वह 10 से 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास होती है। कहने का तात्पर्य क्या है कि जब बुआई होती है तो 10 से 15 डिग्री सेल्सियस होता है और कटाई तक ये 15 या फिर आप 20 डिग्री सेल्सियस भी इसे ले सकते हैं, कटाई तक ये तापमान चलता है। और जो वर्षा की मात्रा चाहिए वो लगभग 80 सेंटीमीटर के आसपास चाहिए। और ये जो मात्रा आप देख रहे हैं वर्षा का और ये जो मात्रा देख रहे हैं आप तापमान का, ये निम्न ताप और निम्न वर्षा की श्रेणी में तो नहीं आएगा। और इस प्रकार से इस प्रश्न का सबसे सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, मध्यम ताप और मध्यम वर्षा। क्लियर है? सामान्य तौर से ये गेहूं की फसल हमें कहां पर बड़े पैमाने पर उगते हुए दिखेगी, तो ये भारत के उत्तर पश्चिमी राज्यों पर देखने को मिलेगी, जैसे कि आप हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये वाला भाग होता है जहां पर वर्षा की मात्रा इतनी होती है। देखिए ध्यान रखिएगा कि अगर आपने जलवायु पढ़ा होगा और वर्षा का वितरण आपने समझा होगा तो आपने ये देखा होगा कि जब बंगाल की खाड़ी की शाखा भारत में प्रवेश करती है तब प्रायद्वीपीय भारत में या पूर्वी भाग में अधिकतम वर्षा होती है। लेकिन जब पवनें आगे की ओर बढ़ती हैं या फिर भारत के पश्चिमी तरफ आगे आती हैं तब इन पवनों के पास आर्द्र नहीं होते और पश्चिमी छोर तक आते आते वर्षा की मात्रा एकदम ही कम हो जाती है। तो एकदम ही पश्चिमी राज्यों में आपको इन फसल का उत्पादन देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि वहां पर वर्षा की मात्रा तो 50 सेंटीमीटर से भी कम हो जाती है। लेकिन उत्तर पश्चिमी राज्यों में आप इन फसलों का उत्पादन देख सकते हैं बड़े पैमाने पर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आधारित है नकदी फसलों पर। ऐसे फसल जिसका इस्तेमाल खाद्य कंजप्शन के लिए नहीं होता, ऐसे फसल जिनका इस्तेमाल फॉर कॉमर्शियल पर्पस होता है या फिर उसको बेचकर आय अर्जित करने के उद्देश्य से उस फसल को उगाया जाता है, उसे नकदी फसल कहा जाता है, जैसे कि शुगर केन, कपास। क्लियर? गन्ना या कपास। चलिए आगे बढ़ते हैं। महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से कौन सी फसल श्वेत स्वर्ण के नाम से जानी जाती है? स्वर्ण अर्थात सोना और श्वेत। तो देखिए सोना तो पीला होता है, फिर आप बोलेंगे श्वेत स्वर्ण क्यों? तो स्वर्ण का उल्लेख यहां पर अधिक वैल्यू या फिर अधिक मान के लिए किया गया है। स्वर्ण की वैल्यू ज्यादा होती है, ठीक है, इस रूप से स्वर्ण का यहां पर उल्लेख किया गया है। अब यहां पर हमारे सामने चार ऑप्शन हैं, गेहूं, मक्का, कपास और गन्ना। तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या होगा? कपास या फिर कॉटन। क्लियर? महाराष्ट्र में, गुजरात में कपास या कॉटन का उत्पादन होता है, क्योंकि कॉटन के उत्पादन के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण कारक अनिवार्य है वो है काली मृदा की उपस्थिति। क्लियर? जिसे आप रेगुर सॉइल या ब्लैक सॉइल के नाम से भी जानते हैं। तो जहां जहां पर आपको रेगुर सॉइल का वितरण देखने को मिलेगा वहां पर आपको कपास और गन्ना का उत्पादन भी देखने को मिलेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो कपास या गन्ने के फसल होते हैं इनकी बुआई और कटाई के बीच की जो अवधि होती है बहुत ज्यादा होती है और एक लंबे समय तक इन फसलों को मॉइस्चर की आवश्यकता होती है, आर्द्र की आवश्यकता होती है। क्लियर है? तो होता यह है कि इस काली मृदा के पास एक विशेषता है कि यह मॉइस्चर को कैरी करके रखता है, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी इसकी ज्यादा होती है, जल धारण क्षमता ज्यादा होती है। तो फसलों को धीरे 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 करके काफी लंबे समय तक आर्द्र ये मुहैया कराते रहते हैं और इस वजह से कपास और गन्ने का उत्पादन हमें काली मृदा पर देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए, तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या है? कपास, जो कि है ऑप्शन सी में। क्लियर है? तो चलिए अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं। अगला प्रश्न है लौह अयस्क पर। भारत में लौह अयस्क निम्न में से किस क्रम की शैलों में पाया जाता है? सही उत्तर इस प्रश्न का होगा धारवाड़ शैल समूह। इसकी जानकारी के लिए हम इस कंटेंट पर नजर डाल लेते हैं। धारवाड़ क्रम की चट्टानें, देखिए यह क्रम की चट्टानें निर्मित कब हुई? तो 4 बिलियन वर्ष या फिर 4000 मिलियन वर्ष से लेकर 1000 मिलियन वर्ष तक। तो आप ये समझ पा रहे होंगे कि काफी प्राचीन काल में इन शैल समूहों का निर्माण हुआ। क्लियर है? निर्माण प्रक्रिया क्या थी? तो आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण के फलस्वरूप। देखिए, जब आप जियोलॉजिकल टाइम स्केल देखते हैं तो सबसे पहला जो शैल समूह बनता है वह है आर्कियन क्रम की शैल समूह या आर्कियन शैल समूह। देखिए, पृथ्वी की उत्पत्ति जब हुई तब तापमान बहुत ज्यादा था, क्लियर है, पृथ्वी का, और हम एक लंबे समय काल तक लावा को बहते हुए देखते हैं पृथ्वी की सतह पर। और जब तापमान कम होता है तो सबसे पहले जो ये बहता हुआ लावा है उसका सॉलिडिफिकेशन होता है, उसका शीतलीकरण होता है, और ये सबसे पहला भाग, सबसे पहला solid form of layer of surface of earth को ही हम आर्कियन शैल समूह कहते हैं। क्लियर है? आर्कियन शैल समूह को इसीलिए बेस भी कहा जाता है बाकी शैल समूह के लिए। क्यों? क्योंकि जब आर्कियन शैल समूह निर्मित हो गई, अस्तित्व में आ गई, तब इन्हीं आर्कियन शैल समूह का अपरदन हुआ। और अपरदन होने के बाद, अब अपरदन कई कारणों से हो सकता है, नदी के पानी से, सूर्य तापमान से, वर्षा के पानी से, तो ये चट्टान, ये शैल समूह क्या होंगे, टूटेंगे। और फिर उसके बाद डिफरेंट काइंड्स ऑफ एजेंट, जैसे नदी का पानी, वर्षा का पानी या पवनों के माध्यम से ये जो टूटे हुए कंकड़ पत्थर है, कण है, वो उड़ के किसी और जगह पर जाएंगे और वहां पर इनका निक्षेपण होगा। कहने का तात्पर्य क्या है कि आर्कियन शैल, आर्कियन शैल समूह का अपरदन हुआ और उसके बाद उसका निक्षेपण हुआ। क्लियर है? जिसके फलस्वरूप जो चट्टान हमें देखने को मिलता है उसे ही हम धारवाड़ शैल समूह का चट्टान कहते हैं। एक लेयर है यहां पर मान लेते हैं जिसका नाम क्या है, आर्कियन शैल समूह। अब इस लेयर का क्या हुआ, वेदरिंग हुआ, ये टूटा, क्लियर है? और टूटने के बाद इस अपरदित पदार्थों का ट्रांसपोर्टेशन हुआ और किसी और जगह पर जाकर ये जो पदार्थ है वो क्या हो गए, निक्षेपित हो गए। ऐसे ही इनके ऊपर एक दो लेयर और बन गया। क्लियर है? और ये जो आप निक्षेपित भाग देख रहे हैं आर्कियन शैल समूह का, ये एक नई प्रकार की शैल समूह के रूप में उपस्थित होती है या अस्तित्व में आती है, जिसका नाम क्या बनता है, तो धारवाड़ शैल समूह। धारवाड़ नाम क्यों पड़ा? क्योंकि इस शैल समूह को हम विशेष तौर पर कहां देखते हैं विकसित होते हुए, कर्नाटक के धारवाड़ एवं शिमोगा जिले में। तो कर्नाटक के धारवाड़ के नाम पर आधारित इस शैल समूह का नाम रखा गया है।
इसे प्राचीनतम कायांतरित अवसादी चट्टान भी कहा जाता है। अवसादी चट्टान, लेकिन इसका मेटामॉर्फिज्म भी हो चुका है। देखिए आप देख रहे हैं निक्षेपण हुआ लेयर बाय लेयर, यहाँ पर आप निक्षेपण देख पा रहे होंगे। तो क्या हुआ, सबसे पहले ये इसका अवसादीकरण हुआ, तो ये सेडिमेंट्री रॉक बना, अवसादी चट्टान बना। लेकिन ये समय काल भी आप नजरअंदाज मत करिए। इतने लंबे समय काल तक जब ये लेयर, ये अवसादी चट्टाने यहाँ पर रखी रहेंगी, तब इनका मेटामॉर्फिज्म हो जाएगा, इनके काया में अंतर हो जाएगा और ये कायांतरित अवसादी चट्टाने कहलाने लगेंगे। क्लियर है? और इसलिए इसे प्राचीनतम कायांतरित अवसादी चट्टाने कहा जाता है। जीवाश्मों से रहित होता है, क्योंकि जब इन शैल समूह का निर्माण हुआ तब हम ये मान सकते हैं कि पृथ्वी में जीवन की उत्पत्ति नहीं हुई थी, और अगर जीवन की उत्पत्ति नहीं हुई थी तो जाहिर सी बात है कि जीवाश्म भी नहीं होंगे। क्लियर है? आर्थिक महत्व इनका बहुत अधिक होता है, क्योंकि इसमें खनिज पदार्थ हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि लौह अयस्क। देखिए सबसे ज्यादा अगर आप खनिजों की प्रचुरता के दृष्टिकोण से किसी शैल समूह को देखना चाहें तो वह आर्कियन शैल समूह ही होगा। खनिजों की प्रचुरता तो उसमें बहुत ज्यादा है, लेकिन वो काफी नीचे जा चुका है, उसका लेयर बहुत नीचे हो चुका है, इसलिए हम उन खनिजों को निकालने, निकाल नहीं सकते या फिर निकालने में बहुत ज्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ता है, इसलिए उनका आर्थिक महत्व कम होता है आर्कियन शैल समूह का। तो आर्थिक महत्व सबसे ज्यादा फिर किसका हुआ, तो वह धारवाड़ का हुआ, क्योंकि आर्कियन के जो खनिज थे वही फिर आगे चलकर उनका अपरदन होने के बाद, जो डिपोजिशन के बाद जो शैल समूह बना उसे ही आप धारवाड़ कहते हैं। क्लियर है? अरावली पर्वत का निर्माण इसी क्रम की चट्टानों से हुआ है। क्लियर है? आ रही बात समझ में? चलिए, तो सही उत्तर तो आपने देख ही लिया है। सही उत्तर क्या है? धारवाड़। देखिए गोंडवाना शैल समूह की अगर हम बात करें तो यह शैल समूह निर्मित हुआ है कब, तो काफी आप नवीन काल की बात कर सकते हैं। आप कह सकते हैं कि यह मेसोजोइक और पेलियोजोइक, क्लियर है, पेलियोजोइक काल के कार्बोनिफेरस एवं पर्मियन काल से लेकर मेसोजोइक काल के ट्रायसिक पीरियड तक आप गोंडवाना शैल समूह के निर्माण की कहानी को समझ सकते हैं। ठीक है, आ रही बात समझ में? यह गोंडवाना शैल समूह एक प्रकार का क्या है, अवसादी शैल समूह है, सेडिमेंटेशन की वजह से बना हुआ है। और ये जो लेयर परतदार या अवसादी चट्टानें निर्मित हुई, इसमें हम, अ, जीवाश्म देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब इस समय पर या इस समय काल पर अवसादीकरण हो रहा था तब पृथ्वी में जीवन की उत्पत्ति हो चुकी थी। तो जब अवसादीकरण हुआ तो जीवाश्मों का भी वहां पर उपस्थिति रहा, जिसकी वजह से हमें जीवाश्म दिखते हैं और इसीलिए गोंडवाना शैल समूह में कोयले का भंडार भी देखने को मिलता है। इससे संबंधित प्रश्न आगे और आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न, खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? देखिए ये एक पैटर्न समझाने का प्रयास है। जब आप खनिज पढ़ते हैं तो खनिज पढ़ते समय आपको किन चीजों का ध्यान रखना है जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं। क्लियर है? सबसे पहले तो विशेष प्रकार की खनिज किस प्रकार के चट्टानों में मिलती है, ये क्लियर है। फिर इन खनिजों का विस्तार कहां-कहां है, फिर इन खनिजों का भंडार अधिकतम कहां-कहां है और इन खनिजों का जो उत्पादन हो रहा है वह कहां हो रहा है। क्लियर है? साथ ही साथ इन खनिजों का जो उत्पादन, जो माइंस हैं, उन माइंस पर आधारित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो ये माइंस के पैटर्न को समझाने के लिए प्रश्न बनाया गया। खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तो यह तांबा के लिए प्रसिद्ध है और ये कहां पर स्थित है? तो ये आपको देखने को मिलेगा राजस्थान में। देखिए खेतड़ी माइंस का उल्लेख हमारे इतिहास में भी कई बार हुआ है। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आधारित है बॉक्साइट पे। बॉक्साइट अयस्क है, बहुत इजी क्वेश्चन है और इसका सही उत्तर क्या होगा? एल्युमिनियम का। क्लियर है? चलिए, भारत के शैल समूहों में से गोंडवाना शैलों का सबसे महत्वपूर्ण मानने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तर्क उपयुक्त है? क्लियर है? गोंडवाना शैल समूह, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि गोंडवाना शैल समूह पर आधारित एक प्रश्न देखने को मिलेगा। देखिए अगर हम पृथ्वी के इतिहास की ओर चलें, क्लियर है, तो आपने क्या देखा है कि सबसे पहले हमारे सामने कौन सा काल आता है? प्री कैम्ब्रियन काल। क्लियर है? फिर हमारे सामने क्या आएगा? पेलियोजोइक, और फिर आता है मेसोजोइक, और फिर आएगा सेनोजोइक। हिंदी में अगर इन सारे ही नाम को कह दूं तो प्री कैम्ब्रियन को आप प्री कैम्ब्रियन ही कहेंगे, पेलियोजोइक को आप कहेंगे पुराजीवी काल, मेसोजोइक को मध्यजीवी और सेनोजोइक को नवजीवी। क्लियर है? और जब आप पेलियोजोइक समय काल पर आते हैं तो छह पीरियड में इस पेलियोजोइक को विभाजित किया जाता है, जिसमें पांचवा जो भाग होगा वह समय काल कहलाता है कार्बोनिफेरस।
क्लियर। और जो छठवां पीरियड कहलाता है उसे आप कहते हैं पर्मियन पीरियड। क्लियर है। अब इस पर्मियन काल में हुआ क्या था, जरा इस पर भी बात कर लेते हैं। देखिए, जब तो अगर आप भारत का मानचित्र देखें तो इस वाले भाग पर, क्लियर है, इसे सिंहभूम क्षेत्र भी कहा जाता है, सिंहभूम क्षेत्र। इस सिंहभूम क्षेत्र में हमें भ्रंश घाटी निर्मित होते हुए दिखती है। क्लियर है। भ्रंश घाटी कैसे बनेगी, तो मान लेते हैं कि कोई एक बड़ा प्लेट है और इस प्लेट में अलग-अलग दिशाओं में फोर्स लग रहा है, तो होगा क्या कि बीच का हिस्सा टूटने लगेगा और टूटने के बाद ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। क्लियर है। ये ए वाला पार्ट है, ये बी वाला पार्ट है, तो बी वाला पार्ट इधर हट गया, ए वाला पार्ट इधर हट गया और बीच वाला पार्ट सी पार्ट है, तो ये सी पार्ट के साथ होगा क्या कि ये नीचे की ओर धंस जाएगा, क्योंकि जो सपोर्टिंग जो प्लेट्स थे, जो भाग थे वो हट चुके, तो सी वाला भाग क्या हुआ, नीचे की ओर धंस गया और एक घाटी यहाँ पर आपको बनती हुई दिखी। लेकिन ये घाटी किसकी वजह से बनी, भ्रंश की वजह से, क्योंकि इसे हम कहते हैं भ्रंश या रिफ्टिंग। क्लियर है। तो जब ये नीचे की ओर ये घाटी धसी तो जाहिर सी बात है कि इस समय यहाँ पर कुछ वनस्पति उपस्थित रहे होंगे, पेड़ पौधे जीव जंतु वो उपस्थित रहे होंगे, वो भी इनके साथ इस सी प्लेट के साथ नीचे चले आए। और जब नीचे चले आए तो फिर उसके बाद इनका क्या होगा, अवसादीकरण होगा, लेयर बाय लेयर यहां पर हम डिपोजिशन देखेंगे और इस प्रकार से यहां पर अवसादी चट्टानें निर्मित होंगी, सेडिमेंट्री रॉक्स। क्लियर है। अवसादी चट्टानें यहां पर निर्मित हो जाएंगी। तो जीव जंतु और वनस्पति के अवसादीकरण से हमें क्या देखने को मिलेगा यहां पर, कोयले का भंडार। ठीक, और इसे ही कहा जाता है गोंडवाना शैल समूह। तो प्रश्न क्या है तो वो हमने पढ़ लिया, उत्तर हम देखते हैं। ऑप्शन बी हमारे सामने आता है, इनमें भारत का 90% से अधिक कोयला भंडार पाया जाता है। कौन सा कोयला पाया जाएगा, एंथ्रासाइट नहीं, बिटुमिनस। क्लियर। कोयले की कैलोरीफिक वैल्यू के आधार पर अलग-अलग क्वालिटी के कोयले होते हैं। सबसे अच्छी क्वालिटी एंथ्रासाइट की होती है क्योंकि उसमें कैलोरीफिक वैल्यू ज़्यादा होती है। उसके बाद दूसरी श्रेणी में बिटुमिनस आता है, कैलोरीफिक वैल्यू एंथ्रासाइट से कम होती है। देखिए कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड पर जो कोयला बना वो है एंथ्रासाइट।
क्लियर? और पर्मियन काल में जो कोयला बना वो है bituminous type of coal, bituminous प्रकार का कोयला। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ हम नजर डालते हैं। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस अंकलेश्वर प्रसिद्ध है किसके लिए? पेट्रोल के भंडार के लिए। देखिए पेट्रोल या प्राकृतिक गैस यह भी किसकी वजह से होता है? तो जीव जंतुओं के अवसादीकरण से या जीवाश्मों के उपस्थिति के वजह से। क्लियर है? देखिए हुआ क्या, अब हम जैसे कि पिछले स्क्रीन पर हम चले आए तो हमने यहां पर पेलेजोइक के कार्बोनिफेरस टाइम पीरियड की बात कर ली। मेसोजोइक पर आते हैं। मेसोजोइक पर जब आप पहुंचेंगे तब आप देखेंगे कि मेसोजोइक जो एरा होगा, जो काल होगा, वो तीन पीरियड पर विभाजित होगा, ट्रायसिक, जुरासिक और क्रिटेशियस। क्लियर? तो इस ट्रायसिक और जुरासिक के कुछ समय काल पर हम क्या देखते हैं कि भारत का जो पश्चिमी भाग है, अगर आप भारत के पश्चिमी भाग की बात करें, ये वाला भाग, इस भाग में समुद्री अतिक्रमण हम देखते हैं, जिसे मराइन ट्रांसग्रेशन कहा जाता है। ठीक है, सागर का पानी क्या हुआ, इस भाग पर काफी लंबे समय तक के लिए उपस्थित रहा। अब उससे होगा क्या, कुछ समय बाद तो ये सागर का पानी पीछे की ओर खसक जाएगा, लेकिन सागर की वजह से यह सागर अपना कुछ वहां पर अंश छोड़कर आएगा, जैसे कि नमक, जिससे रन ऑफ कच्छ बना, और दूसरा इन जीव जंतु जो सागर में रहने वाले जीव जंतु थे उनके जीवाश्म। क्लियर है? तो जीवाश्म। अब इससे होगा क्या कि इस क्षेत्र पर हमें नमक का उत्पादन भी देखने को मिलेगा और इन जीवाश्मों की वजह से प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम का भंडार भी देखने को मिलेगा। और अंकलेश्वर कहां पर स्थित है? तो यह स्थित है गुजरात में। क्लियर है? तो पेट्रोल के लिए प्रसिद्ध है अंकलेश्वर। क्यों वहां पर पेट्रोल मिलता है उसका एक संक्षिप्त विवरण मैंने आपको दे दिया। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं और अगला प्रश्न आधारित है सुमेलित मैच द फॉलोइंग पर। क्लियर है? चलिए, एक तरफ हमें विभिन्न प्रकार के खनिज दे दिए गए हैं और दूसरे तरफ यह खनिज से संबंधित माइंस का नाम दे दिया गया है। ठीक है, जैसा कि अभी आपने देखा कि तांबा कहाँ मिलता है, तो वह खेतड़ी माइंस में मिलता है। तो बी का थ्री आप जैसे ही देखें सही उत्तर तक आप पहुंच गए।
ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। क्लियर है? तलचर पर आपको कोयला देखने को मिलेगा, लौह अयस्क आपको देखने को मिलेगा कुद्रेमुख में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट। देखिए यह जो प्रोजेक्ट है ये नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट है जिसमें मुंबई, चेन्नई, कोलकाता और दिल्ली, भारत के चार महानगरों को जोड़ा जाएगा। क्लियर है? तो सही उत्तर इस प्रश्न का क्या होगा? राजमार्ग। तो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो राजमार्ग से है। तो इस वीडियो में हम इतना ही प्रश्न डील करते हैं। किसी भी प्रश्न पर किसी भी प्रकार की कोई समस्या होगी, कोई डाउट होगा तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन पर उसे पूछ सकते हैं निसंकोच, बेहिचक। क्लियर है? धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के यूट्यूब चैनल को Subscrib कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।